दोस्तों, इस वीडियो से हम एक नई सीरीज का एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं। इस सीरीज में हम उन लोकेशंस के बारे में जानेंगे जो काफी ज्यादा news में हैं। फोकस हमारा देखो मैप पर होगा। यूपीएससी हर साल मैप से संबंधित कुछ क्वेश्चंस पूछती है और मैप अगर आपके तैयार हैं तो वो क्वेश्चंस आसानी से सोल्व किए जा सकते हैं। तो इसलिए वीडियो की जो लेंथ है वो भी ज्यादा नहीं होगी क्योंकि फोकस मैप पर होगा। आज हमारा इस वीडियो में जो टॉपिक है वो है Black Sea. Black Sea देखो काफी ज्यादा news में है पिछले कुछ दिनों से। क्यों? क्योंकि देखो ऑलमोस्ट टेन डेज पहले Russia और Britain के बीच टेंशन्स देखने को मिली Black Sea की एक घटना को लेके। हुआ यह था, Britain का एक warship जिसका नाम है HMS Defender, ये देखो Black Sea में आया था। तो जब ये Britain का warship HMS Defender ये Black Sea में आया तो Russia के जो warships थे, Russia के ships ने Britain के इस warship को रोकने की कोशिश की। हवा में warning shots फायर किए गए, हवा में फायरिंग की गई और उसके बाद जब ये warship नहीं रुका तो Russia के वार प्लेन्स ने इस Britain के warship के सामने बम गिरा दिए ताकि मजबूर किया जा सके कि Britain का जो ये warship है HMS Defender ये अपना रास्ता बदल ले। Russia का आरोप यह है कि ये Britain का warship जो है वो Russia के territorial water में आया है, जबकि देखो Britain का यह कहना है कि हम Russia के territorial water में नहीं आए हैं, इंटरनेशनल लॉज के अकॉर्डिंग हमने Ukraine के territorial water में एक इनोसेंट पासेज कंडक्ट किया है। तो यहां पे कौन सच्चा है कौन झूठा है, देखो यहां पर थोड़ी सी कॉम्प्लेक्सिटी है। आप मैप में देखिए, ये जो Crimea रीजन है ना, ये 2014 से पहले Ukraine का पार्ट हुआ करता था, लेकिन 2014 में Russia ने अपनी ट्रूप्स को Crimea में भेजा और इस रीजन पर कब्जा कर लिया। बाद में रेफरेंडम भी कंडक्ट करवाया गया और लोगों ने यह डिसाइड किया कि हमें Russia के साथ जाना है। लेकिन जिस प्रकार से फोर्सफुली Russia ने कब्जा किया Crimea पर, जो कि पहले Ukraine का पार्ट हुआ करता था, इसे 100 से ज्यादा देशों ने मानने से इंकार कर दिया। तो Britain के अकॉर्डिंग अभी उनका जो warship गया है वो Ukraine के territorial पार्ट में गया है। उनके हिसाब से Crimea जो है अभी भी Russia का पार्ट नहीं है, जबकि दूसरी तरफ Russia का यह कहना है कि 2014 के बाद से Crimea चूंकि Russia का पार्ट है, इसलिए जो ये warship अभी Britain का गुजरा है ये Russia के territorial water से गुजरा है। तो ये कॉम्प्लेक्सिटी है। Britain को लगता है हमारा warship Ukraine के territorial water से गुजरा है, जबकि Russia को यह लगता है, उनका यह मानना है कि Britain का warship Russia के territorial water में आया है। अब हम Black Sea के बारे में जानते हैं।
Black Sea देखो एक मार्जिनल sea है अटलांटिक ओशन में। ये ईस्टर्न यूरोप और वेस्टर्न एशिया के बीच में आता है। अगर हम बात करें कौन कौन से देशों का कोस्ट लगता है Black Sea में, छह देशों का कोस्ट लगता है Black Sea में। Black Sea के वेस्ट में है रोमानिया और बुल्गारिया। Black Sea के नॉर्थ और ईस्ट में है Ukraine, Russia, जॉर्जिया और Black Sea के साउथ में है टर्की। Black Sea देखो अल्टीमेटली मेडिटेरेनियन sea में ड्रेन होता है और Black Sea मेडिटेरेनियन sea में ड्रेन किसके थ्रू करता है? एजियन sea और टर्किश स्ट्रेट सिस्टम के थ्रू। लोकेशन आप देखिए एजियन sea की, और एजियन sea के बाद टर्किश स्ट्रेट सिस्टम की हम बात करें, देखो टर्किश स्ट्रेट सिस्टम में डार्डेनेल्स, बोस्फोरस और मरमरा sea आते हैं। वैसे एक और इंफॉर्मेशन, मेडिटेरेनियन sea और Black Sea के बीच ट्रांजिशनल जोन बनाता है ये टर्किश स्ट्रेट सिस्टम। इसके साथ साथ देखो Black Sea sea of Azov से भी कनेक्टेड है। कौन से स्ट्रेट के through? Black Sea sea of Azov से कनेक्टेड है स्ट्रेट ऑफ कर्च के थ्रू। वैसे एजियन sea और मेडिटेरेनियन sea के बीच में जो sea ऑफ क्रीट है, sea ऑफ क्रीट, इसकी लोकेशन भी आप देख लीजिए। लास्ट में अगर रिवर्स की बात करें, कौन सी मेजर रिवर्स हैं जो Black Sea में गिरती हैं, नाम इस प्रकार से हैं: डैन्यूब रिवर, नाइपर रिवर और डोन रिवर। तो इस प्रकार से हमने Black Sea के बारे में बेसिक इंफॉर्मेशन डिस्कस की। एक क्वेश्चन जो यूपीएससी ने पास्ट में पूछा है, अब आप उस क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर सकते हैं। 2014 में यूपीएससी ने यह क्वेश्चन पूछा था, टर्की जो है वो कौन-कौन से सीज के बीच में आता है? पहला ऑप्शन है Black Sea और कैस्पियन sea के बीच में, दूसरा ऑप्शन है Black Sea और मेडिटेरेनियन sea के बीच में, तीसरा option Gulf of Suez and Mediterranean Sea के बीच में और चौथा option Gulf of Aqaba and Dead Sea के बीच में। तो अभी तक की वीडियो के आधार पर आप इस क्वेश्चन को आसानी से अटेम्प्ट कर सकते हो। इस क्वेश्चन का आंसर है बी, टर्की आता है Black Sea and Mediterranean Sea के बीच में। Thank you, thank you very much for discussion.